आपने को आल्टिमेट वार्निंग दे दिया बाप अगर आइंदा ये बस्ती में आपन चिलर हरकता आइसे आवेसे कामा करे समझ कोई भी बड़े केस में दालके उन्हें अपने को लंबा चंचल गुड़ा जेल में दालके फसा देता बाप मैं भी कुछ ऐसी सोचरों अब शबाना के साथ शादी करके नवाप साब के घर का अधामाद बन जाना बोलके बोल रहों भाप घर जमाई जैसा अपने होता बाप मेरे से तूसरार में जाके फुगट के रोटियां तोड़के घर जमाई बनने का सोचरा रहे तू रोटी तो म नमें फुगए लगागे खाली गाने सुनते रहे थे बेकारी के जमेदाना इसलों को काम पे लगा रहे बएख पर अन्ना आ गया जाके देख अभाट अब तय करिजेए बाप एक मिनट तर जरु तर तर बैलेंस ए अरे शाम में जीर चाज कर आरे बई इस चुटो विदा हलो हलो शेबस का है तू मुनीर में चार मिनार के पास हूं क्यों क्या वा बोल अरे राजयन अपने अत्मियों के साथ अटेप आगा आगा अरे जो कि आए वई पांस मिनिटे में आ रहा ना हाँ चल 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 चुगरेटा ला बोला अर्शिर तो अर्शियन अरे कोज भी ने शेबास हम लोगान ना के साथ में थाकूर गब्र थाकूर रह में और राजण अनौ एक शहर में रखे एक बस्ती में रहे के असा लड़िये तो अच्छा रहता राजन अन्ना समझा रहे हैं वह बात पहले जो बोलना था तू मेरे बाइक को बारा कि इतना को जा रहा है क्या खाया रहे नास्टे में तलाने खूल कि मैं काम करता है यहां यहां जाओ तुम लगा अना चैटी पेंगे चलता राजन अन्ना शेर की सवारी करनी के खाबान नको देखो वरना एक दिन शेर के जबड़ों में जाते हां अगर साओधा करना है तो बोलो एक जबरतस पाटी तयार है अना मगल संतनत की एक खीम की तल पाटी साली एक लाग रुपे का डिमांड कर रही अगर तुम ले लेंगे ना तो धूम मचा जींगे तुम तल्वार वो तल्वार तो म्यूजिम में लगा यूना है अन्ना ऐसे कई खिसम के तल्वार आये कां-कांकी इस्तेमाल होते रहते वो तल्वार तुम लेलो भूत यह रहते काई पूमारी चोटी चाहुए ना यह बहुत के जमाने में तल्वार क्या क्या में हैंगे वह खरीदने वाले पांसलाख की तो तयारी से सब्सक्राइब ना जूड बोलने वाले की मोता में नहीं जाते आप राजन अन्ना हम लोग जूड बोलके लुपा-डूप करें तुम लोगा है तुरा हैदराबद वही बोलता पहले ये बोलो मेरकू तलवार कैसे लेना किदर से लेना कल सुभा जाना है ना कल तुम चार पाइत लाक रुपए लालो तुमारी पुटी हला मारी विए से ओ कप देखा तू तेरी हालत देखके अंदा लगाया आजाओ दर्वाजा खुला है स्लावलेकूं पठाने अंदर आओ सालेक। आगे अब लोग स्लावलेकूं सब्सक्राइब ये वह तलवार है जिसे हिंदुस्तान के मुगल सल्तनत के सिपे सालार जब मैदान में लेकर उतरते थे वल्ला कसम संचुरी मारे बगर पवेलियन से घर नह यह तलवार इतनी नर्मी से गर्दन काड़ती है कि मरने वाले को खुद पता नहीं चलता के वो मरा कब और उसकी गर्दन नीचे कब गिरी यकीन नहीं आ रहा तो को एक अपने आप गर्दन आगे करिए राजा ना गर्दन पर चक करेंगे इनकी मुदी है कापुश्पट पठान अगर आप बोरेता यह तलवार देख सकते हैं यह आप लोग के लिए ही तो बनाईवी तलवार है गाले में आ गया अन्ना पगड़ों हातां अंकट जए यह बच्चों के खेलने की चीज नहीं है सर कड़ जाए तो दम निकल आता है फान साब इन्हों बच्चे नहीं है साओदागर है तलवार खरीदने आए हैं आज कल चोरों और साओदागरों के चहरों में फर्क नाजर नहीं आता कर दिया ना राजनाना आमारी इसलिए बु जत रख लेना है तो निकालो पैसे और देदो पठान को अलो पठान इन्हों के साथ चिंदी चोर नहीं होतु मैं खांदानी पैसे वाला हूं मैं भी यह लो पैसे देव तलवार ऐसे अपने तो यह तलवार आसे तुम्हारी तलवार कभी भी याद रखो व्यात अगर वजन रहा तो छेकी जादा गिरते तलवार अगर हल्की रही तो गर्दना जादा गेंगे वो डैलक नहीं सुने अकबर बीन तबर खुद्दा लेचेचों की खबर छे जखमी और पांच बड़र उनके बावा रात तमाम तलवार मामा की पिचर में हां अगर उंगलियां गिराना है तो यहां नहीं बाहर जाकर गिराओ राचन अन्ना जल्दी चलो अंग्रेज वेट कर रहा हूंगा चल रहे चल रहे चल रहे हां मिलींगे फिर और चल बड़ चल अफ्रोस अच्छी एक्टिंग करा पाप बाइस संबाल क करने का है फिल्मों में चांस दिला दू तरे कु अच्छी होटल में इंतिदर कर रहा अंग्रेज चलो देखींगे सितारे चमकेसर का दिख रहा है सावले कु मारू भाई यहां फारन का बिलावडा आने वाला था का है अथा यहां है मुगे को चुपा के बैठाईने इने किसको बोल्रा बाई इंडिन पीपल इस पूर दूर को मालू मैं अमरे मिंस्टर्स के पास इतना पासा है शाहे तेरी कंट्री में पुटना पासान अग्छ्छी मत करो मगूल सालतनात लाओ कैश्स लेजाव वाव नाइस पीस वाव नाइस पीस प्याज भी कर सकते हैं अरे मैं तुमने किसी दोस्रे अंग्रेज को देखा होगा अरे राजनना ये अंग्रेज आं पूरे एक इज गोरी चम्डी के निचे से लेके उपर तक अरे राजनना जानदो छोड़ो ये पंचाद अपने को पहले काम करना है वाट्ट है अरे राजननना वो सब तुमा को काई को तल्वार दियो और फैसे लिए जरा पाइसे दिये तो चले आतो था बहुत मजबूत हरी ती ने पॉड़ नहीं यह फ्रॉड है अंबसी को खॉल करेगा और तुम सब को जेल में बंद करवाएगा अमा चंचल गुड़ा वी आर पूर पीपल हंगरी पीपल को बढ़ान का बच्छा मा को दोका दिया सर सौरी सर पहली बार जिंदेगी में हम लागा तुटिय बन गे मैं त तुम पहले तुमारी चित्चा की जागी रहे अरे अना उन्हें मजा कर रहा तुम कही को टेंचन ले अना पैरा पढ़के खतम करो तुम शलो जी तुम टेंशन के को ले रहे चाख में भोते पूराने तलोवरा यह चलो प्या की आचाने करना रहे जिए पैस में से समझा यह चेटी यार से यह तक ला ले तो हम खर्चान को कर आरे जल्दी और बिरियाने बिरियाने न को खा जा इससे मेरे को इसा प्यालेस खरीदना है अच्छा बेवकू बनाया बाप पार्टी करेंगे और पाप कु जाएंगे पैसे लाओ का इसी एक्टिंग करा हुई आच्छी करा इले 500 500 पहली बात तो तेरे को 300 पे दिंगे बोलके बोला इसको 500 रख ले खामुश्य याने के बिटोल के पैसे में नहीं है यह पांचादार देना था मैं आज डेट पे जाने वाला था ना यह पेट लेके डेट पे नहीं जाते खत मैंने भर का रशांद लालो तुम्हां पास्व देके ट्या बना दिया रहे लोगां तुम्दे मारी एंट्रियार दिल में बजी घंटियारे ढंग कर दो एक दो करेकंग नार्य कि विखूफ की दौलत मैं अकलमन का हिस्सा उता है कि राजन बेखूफ नहीं है बद्माश और शाना भी इह उन्हें हमेशा मुड़ों की दौलत पर भी नदर रखता है हां से दो चानलाग में क्या फरक पड़ता है उसके पास भूत पैसा है चलो भई है तू ऐसी कोशी बरात लेग जाके शादी कर रहा रहे जो ऐसा तन रहा थो अरे मुनिर्क तेरी साली बहुत अच्छी है रहे मेरे वास्ते बात करना आउखा देखर रहे अपनी आउखा देखो नवाप अश्वाकान के पास तुम जैसे दख्णों करा हैं वापे शादी की बा अरे मिया आज के दिन तो बुर्ता पैजा माशेरवान ना था ना मिया खाजी साब यह लेटस जमाना है यह वाटसाप फेस्बूक के दौर में अब यह शेरवानी कुर्टा बज़े मां क्या जूरत है यह कपड़े नहीं है क्या यह ब्राइंडड है खाजी साब वैसे भी खाजी साब शेरवानी सिला लिया उने वो टाइलर आई दी रहनी के वज़े से टाइम पे नहीं दिया शाम में दे देता घर कुछ आगे पेलिंग आउने क्या है की मिया घर से भाग के शादी कर रहें शाये आपको कैसा मालूम एक भी बड़ा बुड़ा नहीं द ले तो यह दोनों बगर निका के हनीमून को चले जाते और इसके जिम्मेदार आप होते इतना बड़ा गुना मिलता खाजी साब यह आजकल की नई नसल तो मिया शैतान के चेले हो गए खाजी साब उससा थूप दो उन्हें मंजा बैठे जबसे उसका दिमाग कुछ भी काम नहीं कर रहा हम लाइच है जो भी उसके दोस्ता कर दी दिये बिस्मिल्ला अच्छा तो ठीक है मिया लाओ अरे कुछ तुम कि फिस कौन देंगा यारखा देंगा अब पहला गवा कौन है मिया अमिर खाथ अरे यह पहला गवा आप यहां सेट कर दीजिए कि यह दूसरे गवा में कौन साइन करेंगे अरे अरे मिया औरतों की नहीं चलती से नीचर से बस तू कर दे तो भी बढ़ा ना पांच क्लाइस आई काजी साब आप से कुछ निकाह पड़ा तो कुछ ऑफर है क्या काई काफर मिया बाइवन गेट वन फिरी का ओफर चल रहा ना हो ला अरे मिया यह कपड़े की दुकान है बाइवन गेट वन फिरी कहते फिरी असलाम लेकूं अब्बू में अवल आई हो मगर यह ड्रामे के खपड़े और ड्रामे के अधाकारों को यहानाने की क्या दुरूति बेटे वहीं छोडाते अब्बू यह ड्रामा नहीं हखीकत है मैंने मुनीर से शादी की है क्या शादी और इससे यह लड़कातों सूरत से ही आवारा बदमाश और सलक्षाप नदर आता है नवाब साफ मेरे को आप भी कोई असली नवाब ने दिगरे सूरत से बत्तमीज ससुर के साथ जबान लडाता है मुबारक हो नवाब साफ शुक्रिया आप कम से कम मेंको अपना दामा तो माल लिए हरकिस नहीं तुम्हारी इस घर में पोजिशन मेरे नौकर वही दुगी जैसी होगी समझे कोई बात ने नवाब साफ वक बदलेंगा तो वक के साथ साथ मैं भी एक दिन आपका मुखाम लेलूगा बड़ी बात और चोटी सोच का नतीजा दुनिया में ही नजर आ जाता है भाई साथ मुबारक हो ये सडख चाप दामाद अबू हम लोग आपको सलाम करकर दुआएं लेने आये थे मगर आपने मेरे शोहर और आपके दामाद की बेज़दी की है इज़द? इज़दार लोग इस तरह की बेज़दी के काम नहीं कर सकते अब ये लोग इस घर में नहीं रह सकते खबरदार ऐसा लगता है कि तुम सब लोग मिलकर इस घर में नोटंगी का कोई खेल खेल रहे हो ससुर जी अब कब तक यहां दामाद को आपके खड़ा कर देते अब मुर्गी बकरा कुछ है नहीं वरम फेरन के लिए बली बकरे की नहीं तुम्हारी चड़ेगी समझे आज तो पहला दे समाल ले तूं तुम्हारे बावा भी को किराक दिकरे दवा टेम पे देरे ने देरे अब ये लोग इस घर में नहीं रह सकते तुम लोगों को जाना है तो अभी चले जाओ इनके साथ नवाव अश्वाख अली खान के साथ धोके बाजी हर्गिज नहीं किराक बुटा है भी तुम्हार वावा भाई जी दो चार दिन के लिए लोग का आप अपने साथी ले जाईए इनका घुस्सा ठंडा होते ही में लोग बुला लूंगी ठीक है भागुश जीतरो बिटा ख मेरा बच्चा आखर मेने द्वारे अपू का मनारी लिया अपू देखो बेटे लिए पेटा तुम्हारे मा के समझाने पर आखरकार हमने अपना गुस्सा ठूप दिया और तुम लोगों को खूल कर लिया है अब तुम लोग इसी घर में रहोंगे मगर याद रहे कि आइंदा कोई ऐसी हरकत नहोंने पाए जिससे इस घर के विखार और हमारे खांदान की इज़त पर फर्ख पड़ता हो और तुम लोग आज बड़े खुशी के मख़ा पर आए तुम्हारी छोटी बहन ने एंबीए में फर्स्ट और फर्स्ट क्लास पास किया है बेटे हिना अभी आई आज हम तुम्हें एफ गिफ्ट देना चाहते हैं इन सब के सामने मेरी बेटी एंबीए में फर्स्ट क्लास पास हुई है अरे मुबारक बात दो इसे भी मेरे बच्चे डिटे आज तुम एंबीए में पास हुई हो मुझे बहुत खुशी हुई है मेरी तरफ से यह चावी एक्टिवा की गिफ्ट तुम्हें लेकिन बेटा थोड़ा हिफादस से चलाना और खियार रखना अपना अगर आप कहते तो मैं मेरी प्यारी साली को एक नया मुबाइल की देता था तेंक यू जी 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 अबू आप नहीं चाहते में मुबाइल ना यूज करो तो मैं नहीं करूंगी शाबाज बेटा शाबाज अबू अमी सलाम अलेकम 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 क्या वेटा कितनी दर लगा दी तुमने हम लोग कितने परेशान है तुमारे लिए अबू वो पूजा के मोमे का एक्सिडेंट हो गया था मैं उन्हें देखने हॉस्पिटल गई थी रुबीना के साथ तो बैटे कम से कम फोन करके अपनी मा को अपनी फूपू को बता तो देते अब पोन कहां से करती अबू मेरे पास तो फोन ही नहीं है आपने मुझे फोन नहीं दिलाया जसाली साहिब आपकी चक्कर में आपकी इंतम्री चक्कर में पूरी नीन मेरी चकले लगए और यह अशां आप शाय तुमारे बावा रूट आट अँगा तुमारी आपनी करवो तो है कि दूनिया में जितने पैसे वाले क्या सोग पड़े लिखे पड़ाई लिखाई से नहीं किसमत से आता है देखना यह है हम इफ्लासों की किसमत में बोन से साल में पैसा आता है जब तक अपन शाबाबा के पास नहीं जाएंगे अपने को बिद आपने इपनी खिसमा खुल जाएंगे अरे वो शो बेकार बाता हैं उन्हें संदल की लुट के बड़ा आदमी बन गया अरे शहबस एक बार शाबाबा के पास जाके देखींगे हो सकता ह कुछ चमक कर हो जाए तू जाके देख माई नहीं आता क्या प्लाणिंगा वलाते बड़े वेरे डाल में कुछ खाला दिखना मेरे मुनिर तेरी साली खयामत हो गई यार की यारी से मतलब रख बलके ना उसकी साली से क्या बोलता रे मुनिर तुम जैसे लोगों के सरका यां घदों के सरका लोटता ना तो मेरे को भी फ्लासी लग जाती थी घमजा पानी नहां के चाया बोल रहां क्या रे मुनिर सुस्रे के माल पे बहुत उड़ रहा तेरी के कुछ जल्री रहा है फिर छोड़ एक बात बोल तुम लोंके पास को तड कि अच्छी के लिए बसे वेटे रखो समानों क्या गंदे लोगा है रहे मुबाइल तो आ गया अब सिम लेने के वासे खुबा ममल जाएका सिम ले लेंगे अरे वां आईडी प्रूफ देना पड़ता रहे बाई अरे इम्रान भाई अपना तुए अरो तुम लां करमें तुम लोगी सौबत में रहा ना तो उन्हें अमीर पेट भी नहीं जाता में कुछ नहीं बोल रहा पासपर्ट बना लिए पहले गाड़े निकालो कि यह हुबा मुबाइल भूत तारीफ सब्लाता दुगान की कि अधिए अधिया एक लेलिए पूरे जगह नेट पर फैता तू गौंका है इसलिए पुपसंद करा अरे हो ले यह तैरे को नहीं मालूम पूरा तेलंगाना में नंबर बन ने करेंसका चलो खुदा पिस चलिए साले को तो तेलंगाना अलग होई गया असलाम अलेको अलेक कि आपके लिए सर्प्राइज कि क्या भाइजान मार्केट में इतने अच्छे बड़े बड़े फोन आ रहे हैं यह क्या लेकर आये हो ना इसमें फेस्बूक है ना टूटर है ना वाटसप है इसलिए ना यहीं है ना इसमें जिर्फ फोन आना फोन जाना जहीं है ना कि यह नंबर सिवाए घरवालों के किसी और को नहीं देना क्यों की कहना हाँ अब और एक बात यह थी आप मेरे को 2000 रुपे दिये थे यह मुबैल 3000 का है मैं 1000 दल के लाया है तुम्हारे पास भी पैसे होते हैं मैं दामात का ऐसा लेना नहीं चाहता बुद्धा भी सही जा रहा है यह लोग यह दिये हैं बेटे अब अब क्या बात है घरवे अटनारी पाए बनाए क्या जबाना ज़रा जाके जल्दी पाए निकलना जल्दी कि अल्ला के नाम पर थे बाप अलल्ला के नाम पर देठे बाभा जो देगा उसका भी वाला जो ना दे हम जर्ड़ कर भी वाला सका भीव ब्यख़ह वहां लॉसको हुट देह है बिर्यानी गरम है मगर हमारे घर में चार बज़े के बाद ही सब फकता तेरी जोली में जो गरम-गरम है बाबा वो मुझ को देदे बाबा तेरा भी भला हो जाएगा अपनी बाजू से बगारा खाना दाल चालाया अब आपको फिर रख यह पिलेड भी लायों इंटरनेशन तो प्रियानी जरी पकी है तू तो मेरे से भी ज्यादा फखीर दिख रहा है कि अगरे घर के दामाद हो के एक फखीर से खाना खरीद के खाते है खरीद के खारा इन्हें आरे इज़त तेरे होले मंगे खारे बोल नवाब सब का दामाद हूं अब सब्सक्राइब आरे फखीरों का खाना मंग के खाये खरीद के खाये तो हम जैसे नवाबाव के घरों में इफलास आ जाता मालूम अरे तो पिर नहीं घुलाते बोले ना हमारा पेड़ भुक्का है तुम खाले रहे पेड़ बर के बिर्यानी बिर्यानी शाम में भूती मैं तेको शाम में बुला लेता हूँ अब जा जा यह नवाबों का घर है अरे मिया तुम्हारी को इज़त नहीं होंगी कम से कम सुस्रे की इज़त का तो ख्याल रखो भीकार इसे भीक मंग के खाना खा रहे दामाद कदे क्या फे इज़ती करा दिया में इज़त इज़त इ आई आई सुसुराना को जी सम्झो